पिछले एपिसोड के लास्ट में हमने देखा था, वो लेडी अपनी बेटी को बचाने के लिए शटर खोल देती है और उसकी बेटी भागते हुए बिल्डिंग की तरफ़ ही आ रही थी, जिसे बचाने के लिए एक मिलिट्री वाला इंसान भी बाहर गया था। लेकिन इन दोनों को ही मॉन्स्टर ने एक साथ में ही खत्म कर दिया था। ये सारा कुछ देखकर सब लोग हैरान हो गए थे। उनको तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर उनके सामने क्या हो गया। यौन ह्योक जल्दी से दरवाजों को बंद करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी हमें पता चलता है कि उस मॉन्स्टर ने अपने टेंटेकल्स को बिल्डिंग के अंदर तक कर दिया था और वो यौन ह्योक पर भी अटैक करने ही वाला था, लेकिन वो जैसे तैसे करके बच जाता है। वो लेडी अपनी बेटी के मरने का सारा इल्ज़ाम यौन ह्योक पर लगा देती है। वो कहती है, तुमने मुझे बाहर जाने नहीं दिया, जिसकी वजह से उसकी बेटी मर गई। सीन आ जाता है दूसरी के घर पर, जहाँ पर जीसू और जे यौन बाहर जाने के लिए तैयार थे। उन दोनों का कहना ये था कि वो ज़्यादा दिन तक दूसरे के घर पर रहकर उनके ऊपर बोझ नहीं बनना चाहते और वो दूसरों की मदद करने के लिए फ़र्स्ट फ्लोर पर जाना चाहते हैं। अगर नीचे सब कुछ ठीक रहा तो हम आपको भी लेने के लिए आ जाएँगे। ये सारी बातें सुनकर यूनसू सोचता है वो भी इन दोनों के साथ में ही जाएगा। अगले सीन में हम दो नए कैरेक्टर्स को देखते हैं, जहाँ पर हम एक गिलसियोप नाम के आदमी को देखते हैं, जिसे हमेशा से ही एक नर्स की ज़रूरत रहती थी। इसीलिए यूरी नाम की एक नर्स हमेशा उसके साथ में ही रहती थी। दूसरी तरफ़ हम बाकी के लोगों को देखते हैं, जिसमें से वो लेडी बहुत रो रही थी, जिसकी बेटी सबके सामने ही मर गई थी। वहीं पर हम उस डॉग वाली लेडी हेइन और उस बूढ़े आदमी की वाइफ को भी देखते हैं। उन दोनों को ही उस लेडी के लिए बहुत बुरा लग रहा था और साथ ही में इन दोनों को इक्यूं के लिए भी बुरा लग रहा था, क्योंकि वो अकेले ही बेसमेंट में गई थी और अभी तक वापस भी नहीं आई थी। यहीं पर हमें इक्यूं के पास्ट लाइफ के बारे में पता चलता है। एक लेडी बताती है कि इक्यूं की शादी होने वाली थी और वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ में ही रहती थी, लेकिन शादी के कुछ दिन पहले ही उसका बॉयफ्रेंड मर गया। अगले सीन में हम उसी लड़की इक्यूं को देखते हैं, जो बेसमेंट के अंदर बुरी तरीके से फंस चुकी थी। वहीं पर एक मकड़ी वाला मॉन्स्टर था, जिसने उसको पकड़ लिया था। वो मॉन्स्टर उसको मारने ही वाला था, लेकिन तभी इक्यूंग वहाँ से भागने के लिए तैयार थी। इक्यूंग भागते हुए एयर डक्ट के अंदर घुस जाती है और वो स्पाइडर मॉन्स्टर उसको पकड़ने के लिए उसके पीछे पीछे भाग रहा था। इक्यूंग वहाँ के एक फ़ैन को ज़ोर से लात मारती है, ताकि वो नीचे वाले कमरे में पहुँच सके। वो वहाँ से नीचे कूदने वाली थी, लेकिन उसके पहले ही वो स्पाइडर मॉन्स्टर उसके गले में फंदा लगा देता है। वो जैसे तैसे करके वहाँ के विंडो को तोड़ती है और फिर कांच लेकर उस फंदे को काटने की कोशिश करती है। वो चिल्ला चिल्ला कर हेल्प मांगने की कोशिश कर रही थी। तभी उसके फ़ोन में किसी का कॉल आने लग जाता है। दूसरी तरफ़ ये दोनों वॉशरूम में बातें कर रहे होते हैं। इनका कहना ये था कि सारे लोगों का लीडर ये बूढ़ा आदमी बनेगा। ये लोग यौन यॉक को लीडर नहीं बनाना चाहते थे। वो दोनों बोलने लगते हैं कि यौन यॉक के अंदर जरा भी इमोशन नहीं है। वो किसी के बारे में भी नहीं सोचता है। और तभी हम देखते हैं वो अंदर से इन दोनों की बातें सुन रहा था। वो जैसे ही वहाँ से बाहर निकलता है, तभी इक्यूंग आकर उस पर चिल्लाने लगती है। वो यौन यॉक से कहती है कि तुम सब कुछ पहले से ही जानते थे कि बेसमेंट में एक मॉन्स्टर है, फिर भी तुमने मुझे वहाँ पर जाने के लिए बोला। यहाँ पर हमें समझ में नहीं आया कि आखिर यौन यॉक ने ऐसा क्यों किया। ये हमें आगे जाकर पता चलेगा। फिर कुछ ही देर में एक न्यूज़ टेलीकास्ट होती है, जहाँ पर बताया जा रहा था कि अब से सारा डिसीज़न मिलिट्री वाले लोग लेंगे। पता चल रहा है कि जो भी मॉन्स्टर बन रहे हैं, वो इंसानों की वजह से ही बन रहे हैं। ये किसी टाइप का इन्फेक्शन नहीं है, बल्कि ह्यूमन डिजायर्स है। इसी की वजह से सारे मॉन्स्टर अपने अपने डिज़ायर के अकॉर्डिंग बन रहे हैं। जो भी उनके मन की इच्छाएँ हैं, वो मॉन्स्टर वैसे ही बनते जा रहे हैं। इन मॉन्स्टर्स को मारा नहीं जा सकता है, बल्कि सिर्फ़ एक ही बात का पता चल सका है, वो है गोल्डन आवर। जैसे ही कोई भी इंसान इन्फेक्टेड हो जाता है तो मॉन्स्टर बनने के लिए उसके पास एक घंटे का टाइम है।
जैसे इन्फेक्शन फैलता है और अगर उस इंसान को उस गोल्डन आवर के अंदर मार दिया गया तो उस पीरियड में वो सबसे ज़्यादा कमज़ोर होगा। ये इन्फेक्शन ब्लड या फिर हवा से नहीं फैलता है। अगले सीन में ये तीनों नीचे की तरफ़ जाने के लिए निकले थे, तभी रास्ते में उन्हें किसी की बॉडी मिलती है, जिसको मरे हुए काफ़ी टाइम हो गया था। वो लोग वहाँ से निकल ही रहे होते हैं, तभी एक मॉन्स्टर आकर यूनसू पर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से यूनसू सीधा नाइन्थ फ्लोर से नीचे गिरता है। वहीं पर हम यूनियो को देखते हैं, जिसने यूनसू को गिरते हुए देख लिया था। वो बहुत डर गई थी। किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर यूनसू ज़िंदा भी बचेगा या नहीं। अगले ही मोमेंट हमें एक सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर यूनसू अपने घर वालों के फ्यूनरल में रो रहा था। वो रो रो कर अपने पेरेंट्स से बोल रहा था, आप लोग प्लीज़ वापस आ जाइए, मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, मुझे आप लोग चाहिए, मैं आप लोगों के बिना नहीं रह पाऊँगा। लेकिन तभी कुछ लोग आते हैं और उसको अपने साथ ले जाते हैं। प्रेजेंट में यूनसू को तीन घंटों के बाद होश आता है। इतने ऊपर से गिरने के बाद भी वो ज़िंदा था। यूनियो यूनसू से कहती है, तुम तो बहुत ही खतरनाक हो, इतने ऊपर से गिरने के बाद भी तुम बच गए। यूनसू सबसे पहले बच्चों के बारे में पूछता है तो यूनियो समझ जाती है कि ये इतना भी बुरा नहीं है। तभी वहाँ पर यूनह्युक भी आ जाता है। वो यूनसू को सबके सामने बाहर लेकर जाता है। सबको पता चल गया था कि यूनसू एक मॉन्स्टर है, लेकिन उसे वहाँ पर रखना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए। इस पे वो बूढ़ा आदमी लड़ने लग जाता है। वो बूढ़ा आदमी यूनसू को धमकाने लगता है और कहता है, अगर तुम मॉन्स्टर बने तो सबसे पहले तुम्हें मैं ही मारूँगा। अब सारे लोग मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि उन्हें यूनसू को यहाँ से बाहर निकाल देना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग इस बात को नहीं मान रहे थे। योनियो कहता है कि अभी ये मॉन्स्टर नहीं बना है और अगर ये मॉन्स्टर बन भी गया तो हम ये सारा कुछ बाद में देखेंगे। लेकिन वो बूढ़ा आदमी किसी की बात सुनने को तैयार ही नहीं था। वो कहता है, इसको अभी के अभी यहाँ से बाहर निकालो। तभी सारे लोग सोचते हैं कि वोटिंग करके ये डिसाइड करेंगे कि यूनसू यहाँ पर रहेगा या नहीं। वहीं दूसरी तरफ़ हम युंगसुक को देखते हैं, जो सब्ज़ियाँ कट कर रही थी। सब्ज़ी काटते काटते उसकी पर्सनैलिटी बदल जाती है। वो सब्जियों के साथ अपनी उंगली भी काटने लगती है और बच्चों की तरफ़ देखती है। इस तरफ़ वोटिंग का रिज़ल्ट आ गया था। आधे लोग चाहते थे कि यूनसू यहीं पर रहे, लेकिन बाकी के आधे लोग चाहते थे कि वो यहाँ से बाहर चला जाए। अब ये सब देखकर वो बूढ़ा आदमी भड़क जाता है। वो एक एक करके सबसे पूछ रहा था, किसने यूनसू को यहाँ पर रुकने के लिए वोट किया। वो गुस्से में अपनी वाइफ को मारने ही वाला था, लेकिन तभी इक्यूंग आकर उसको रोक देती है। अगले ही मोमेंट हम देखते हैं, उस बूढ़े आदमी के नाक से भर भर के खून निकल रहा था, यानी कि वो भी इन्फेक्टेड हो गया था। जो इंसान यूनसू को वहाँ से बाहर निकालने के लिए बोल रहा था, अब वो खुद ही इन्फेक्टेड था। इसका मतलब अगर यूनसू बाहर जाता तो वो बूढ़ा आदमी भी बाहर जाता। सारे लोग बैठकर बात कर रहे थे, तभी वहाँ पर यूनियो आती है। वो सारे लोगों को भड़काने लग जाती है। वो कहती है, सारा कुछ हमारे डिजायर से हो रहा है और एक एक करके हम सब मॉन्स्टर बन जाएँगे। अगले सीन में हम उस बूढ़े आदमी को देखते हैं जिसको होश आ गया था। वो यूनसू से पूछते हैं, तुम मुझे बताओ, आखिर तुम मॉन्स्टर कैसे नहीं बनते? तुम ऐसा क्या करते हो? तुमने खुद को कैसे रोक के रखा है? यूनसू कहता है, मुझे इतना तो नहीं पता है, बस खुद पर कंट्रोल रखने की कोशिश करो, खुद पे काबू बना के रखो। इस तरफ़ हेइन और जीवन बात कर रहे होते हैं, तभी इक्यूंग आकर उसी मिलिट्री वाले आदमी के बारे में पूछती है। हेइन कहती है, तुम जानती नहीं हो, आज सुबह बहुत ही बुरा हुआ, जो लेडी बार बार चिल्लाकर बोल रही थी कि उसकी बेटी बाहर है, उसी को बचाने के लिए वो मिलिट्री वाला आदमी बाहर गया था, लेकिन बाहर जाते ही वो दोनों ही मारे गए। ये सब सुनकर इक्योंग को बहुत बुरा लगता है।
फिर हम देखते हैं इक्योंग बिल्कुल अकेले बैठी हुई थी। तभी उस बूढ़े आदमी की वाइफ उसके पास आती है। वो उसके लिए कुछ खाने का सामान लेकर आई थी। वो लेडी कहती है, तुमने बहुत दिनों से कुछ खाया नहीं है, कुछ खा लो। इक्योंग जैसे ही उस खाने को खाने के लिए जाती है तो उसे बहुत ही अजीब फील होने लग जाता है। वो लेडी कहती है, शायद ये खराब हो गए हैं। वो जैसे ही सूंघती है तो उसको पता चलता है कि वो खाना तो बिल्कुल ठीक है। इक्योंग की तबीयत बहुत खराब लग रही थी, उसको कुछ भी खाने का मन नहीं हो रहा था। अगले सीन में हम उसी लेडी को देखते हैं जिसकी बेटी आज ही सुबह मरी थी। तभी जीसू उसके पास आती है। पता चलता है कि जीसू का बॉयफ्रेंड भी कुछ साल पहले मर गया था। वो उस लेडी को हौसला देने की कोशिश करती है और साथ ही में कहती है, मुझे पता है तकलीफ बहुत बड़ी है, लेकिन आपको इससे बाहर निकलना होगा। ये सारा कुछ बाहर से यूनियो सुन रही थी। फ्लैशबैक सीन में हम जीसू को देखते हैं। उसका बॉयफ्रेंड उसके साथ में ही था और वो दोनों साथ में काफी खुश थे। जीसू ये सारा कुछ सोच ही रही होती है, इतने में यूनियो उसके सामने आ जाती है। वो कहती है, हो गया तुम्हारा, अच्छा नाटक कर लेती हो। ये बहुत ही अजीब टाइप की लड़की थी, कभी भी कुछ भी बोलती थी, लेकिन जीसू भी उसको नहीं छोड़ती, वो भी उसको टॉन्ट मार के वहाँ से जाती है। दूसरी तरफ हम यूंजे को देखते हैं जिसके सामने सेंगवुक पहुँच चुका था। वो उसे दोबारा से पीटने लग जाता है। यूंजे वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो सेंगवुक से नहीं बच पाता है। अपने आप को सेंगवुक से बचाने के लिए यूंजे सबके सामने चला जाता है और कहता है कि मैं इन्फेक्टेड हूँ, इसीलिए मुझे क्वारंटीन कर दो। सेंगवुक के वहाँ पर पहुँचने से पहले यूंजे अपने आप को कमरे में बंद कर लेता है। फिर हम यूनसू को देखते हैं। वो जैसे ही नींद से उठता है तो उसके सामने यूंजे बैठा हुआ था। वो यूनसू को कुछ खाने का सामान देता है और साथ ही में वो उससे पूछता है कि मैं अभी तक मॉन्स्टर नहीं बना, तुम मुझे बताओ कि आखिर मॉन्स्टर बनते कैसे हैं, तुम मुझे बाइट कर लो, मैं मॉन्स्टर बनना चाहता हूँ। तुम्हें तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग वाली फीलिंग आती होगी ना, कैसा फील होता है? ये सब सुनकर यूनसू डर गया था, उसको तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या बोले। दूसरी तरफ हम सेंगवुक को देखते हैं जिसने लड़ाई करते वक्त यूंजे से एक चाबी को चुरा लिया था। फिर हम इक्योंग को देखते हैं जिसको उस बूढ़े आदमी की वाइफ प्रेगनेंसी किट देने के लिए आई थी। उसकी तबियत से ऐसा लग रहा था कि इक्योंग प्रेग्नेंट है। अगले सीन में हम यौन ह्योक और जेयोन को देखते हैं। यौन ह्योक जेयोन के हाथ में शील्ड देखता है। वो पूछता है कि तुम्हें ये कहाँ से मिला, तो जेयोन कहता है फोर्टीन फ्लोर पर एक आदमी रहता है जिसका नाम दूसिक है, उन्होंने इस शील्ड को बनाकर दिया है। अगले सीन में हम दूसिक को देखते हैं जो बैठकर वेपन बना रहा था। वो छोटी लड़की कहती है, काफी देर हो गई है, आंटी अभी तक वॉशरूम से बाहर नहीं निकली। पता चलता है कि वो लेडी पिछले एक घंटे से बाथरूम के अंदर ही थी। अब दूसिक अपने वेपन को लेकर उस लेडी को देखने के लिए जाता है। अंदर का सीन बहुत ही अजीब था। वहाँ पर एक ऐसा मॉन्स्टर था जो बिल्कुल एक फीटस की तरह था और वो वूम के अंदर था। उस वूम के अंदर एक बेबी था जिसका हार्ट बीट हो रहा था और वो लेडी जो हमेशा एक गाना गाया करती थी, उस मॉन्स्टर के अंदर से भी उसी गाने की आवाज आ रही थी। ये सब देखकर दूसिक शॉक हो गया था। वो चाह कर भी शूट नहीं कर पाता। और इसी सीन के साथ एपिसोड 4 यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.